Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. So friend, आज के सेशन में हम बात करेंगे NEET UG Counselling के बारे में और हम स्कोर लेंगे 200 से लेकर 350 के बीच में। ऐसे स्टूडेंट जिनका नीट का स्कोर 200 से लेकर 350 के बीच में आएगा, आप इन स्टूडेंट्स की क्या काउंसलिंग अप्रोच होनी चाहिए जिससे कि आपके स्कोर पर जो भी पर्सनली आपका स्कोर आ रहा है इंडिविजुअली, उस पर आपको बेस्ट ऑप्शंस में अलॉटमेंट मिल सके। हम सभी को पता है कि जैसे ही हमारा नीट का स्कोर आएगा उसके लगभग हफ्ते से 10 दिन के अंदर हमारी नीट की काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। दो महीने तक ये काउंसलिंग एक्टिविटी चलती रहती है जिसमें इंडिया के सारे स्टेट्स अपनी काउंसलिंग कराएंगे, साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट की एमसीसी भी अपनी काउंसलिंग कराएगी डीम्ड कॉलेज की। तो इसमें वो बच्चे अच्छी काउंसलिंग कर पाते हैं जिनको काउंसलिंग से पहले पता हो कि जो भी मेरा स्कोर है, मुझे अपने स्कोर के हिसाब से कौन सी काउंसलिंग को सेलेक्ट करना है, कहाँ पे जाके रजिस्ट्रेशन करना है, किस हिसाब से हम काउंसलिंग करें जिससे कि मुझे हंड्रेड परसेंट सीट मिल जाए, कोई गलती ना हो और सीट ही ना मिले, सिर्फ सीट उसमें जो बेस्ट सीट मिल सकती है मेरे स्कोर पे वो मिल जाए। सारे एस्पेक्ट देखना है बेस्ट के लिए कि फ़ीस भी कम से कम हो, कॉलेज भी अच्छे से अच्छा हो, पुराने से पुराना कॉलेज हो और कुछ ज़्यादा जितनी भी फैसिलिटीज़ मिल जाएगी, कॉलेज हमारा रिकॉग्नाइज हो, वहाँ पे पीजी चल रहा हो, एमएसएमडी चल रहा हो, क्लिनिकल पोर्शन चल रहे हो, अच्छा सिटी हो, वो सारे पैरामीटर जितने ज़्यादा कवर हो सके वो कवर करें। एक फैक्चुअल सी बात है कि जैसे जैसे नीट का स्कोर हमारा कम होता जाता है वैसे वैसे हमारे लिए ऑप्शन भी कम होते जाते हैं, बिकॉज जिन बच्चों का स्कोर ज़्यादा होगा उन पहली कॉल उनकी आएगी, मेरिट के थ्रू अलॉटमेंट आता है, इसलिए उनके पास ज़्यादा ऑप्शन रहेंगे। अभी किसी बच्चे का फॉर एग्जांपल सेलेक्ट हम देख लेते हैं कि ढाई सौ नंबर का स्कोर आ रहा है नीट के अंदर, यानी कि आपकी रैंक लगभग आप मान के चलो चार लाख से भी नीचे आ रही है। तो इस सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट हो गया कि जब चार लाख बच्चों ने काउंसलिंग कर ली तब हमारा नंबर आया, तो ऊपर के जो बच्चे काउंसलिंग में होंगे वो ऑब्वियस सी बात है कि जो अच्छे ऑप्शन होंगे उनको लेके बाहर चले जाएंगे। तो नीचे वाले बच्चों को कई बार कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। अब हम यहाँ पे जो स्कोर ले रहे हैं टू हंड्रेड से लेके थ्री फिफ्टी के बीच का स्कोर लेके चल रहे हैं। तो जिन बच्चों का स्कोर पहले थ्री हंड्रेड से लेके थ्री फिफ्टी के बीच में है, तीन सौ से साढ़े तीन सौ के बीच में है, आपके लिए क्या ऑप्शन है? सबसे पहले आप अपने होम स्टेट में देखिए कि क्या आपको सीट मिल रही है और क्या वो जो सीट मिल रही है क्या वो आपके लिए सही है, यानी कि इकोनॉमिकल पार्ट में जो उसकी ट्यूशन फीसेस है क्या आप उसको बेयर कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, या इससे बेटर सीट मुझे कहीं बाहर मिल सकती है तो मैं बाहर लूँ। इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझेंगे कि सपोज़ के लिए एक राजस्थान का बच्चा है, उसने कहा कि चलो तीन सौ नंबर पे मुझे मेरे स्टेट में सीट तो मिल जाएगी, एमजीएम में सीट नहीं मिलेगी, अनंता अमेरिकन में सीट नहीं मिलेगी, लेकिन जेएनयू निम्स के अंदर, पैसिफिक के अंदर हमको सीट मिल जाएगी, गीतांजलि के अंदर सीट मिल जाएगी। लेकिन मैं अपने स्टेट से एमबीबीएस करता हूँ तो मुझे अट्ठारह लाख रुपए की फ़ीस देनी पड़ेगी। अगर मैं अपने स्टेट से निकल के दूसरी जगह चला जाता हूँ, यूपी चला जाता हूँ तो मुझे वहाँ पे 12 लाख की फ़ीस में हमें एडमिशन मिल जाएगा, यानी कि सिक्स लाख रुपीज़ मैंने एनुअल बचाया, पाँच साल में मैंने लगभग तीस लाख की सेविंग कर ली। तो यूपी की काउंसलिंग करूँगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, पैसे सेव हो जाएंगे कुछ हमारे सीट के साथ साथ। तो इस तरह से हमको अपनी काउंसलिंग को फ़िल्टर करना रहता है। तो 300 से साढ़े तीन सौ के स्कोर पे अगर हम देखते हैं पहले, तो सबसे पहले आप डीम्ड कॉलेज की काउंसलिंग स्टार्ट होगी। जैसे ही काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो सबसे पहले एमसीसी अपनी काउंसलिंग कंडक्ट कराएगा, ऑल इंडिया गवर्नमेंट, और साथ में अपने प्राइवेट के जो उसके 50 डीम्ड कॉलेज हो गए हैं फ़िलहाल, उसमें अपनी काउंसलिंग को वो कंडक्ट करा के लेगा। तो ये चीज़ तो हमें क्लियर है कि मेरे स्कोर पे कोई गवर्नमेंट का सब्जेक्ट नहीं मिलना है, अगर मैं किसी कैटेगरी से नहीं आ रहा हूँ तो ठीक है, तो मुझे जाना है प्राइवेट के अंदर ही करना है। तो डीम्ड में अगर मैं 300 से साढ़े तीन सौ नंबर पर जाता हूँ तो जो ऊपर के लो फीस वाले ऑप्शन हैं वो तो ख़त्म हो जाते हैं। तो अब अगर मुझे कॉस्ट ऑफ education का प्रॉब्लम नहीं है तो मैं महाराष्ट्र को टारगेट कर सकता हूँ। महाराष्ट्र में कृष्णा कराड, दत्ता मेघे मेडिकल कॉलेज हो गया, डी वाई पाटिल मेडिकल कॉलेज हो गया, इन सब में आपको एडमिशन मिलने की चांसेस रहेंगी। जिनका ऊपर का साइड का स्कोर आएगा लगभग साढ़े तीन सौ से लेके तीन सौ सत्तर अस्सी के तक आएगा, उनको भारतीय विद्यापीठ और एमजीएम में भी चांसेस बनेगी। आगे जाते हैं अगर हम राजा राजेश्वरी मेडिकल कॉलेज बेंगलोर का जो डीम्ड कॉलेज है उसमें देखते हैं तो लगभग ढाई सौ नंबर से लेकर साढ़े तीन सौ वाले बच्चों का वहाँ पे एडमिशन हो जाएगा। और उसके बाद तमिलनाडु पौंडीचेरी के तो डीम्ड कॉलेज में एडमिशन हो ही जाएगा। राज कर्नाटक में सिर्फ एक ही डीम्ड कॉलेज है जो आपके स्कोर के ऊपर आ सकता है। और इधर अगर हम इधर भुवनेश्वर साइड में मूव करते हैं, वहाँ के जो दो कॉलेज हैं आई एम एस एम और कलिंगा मेडिकल कॉलेज, वो हमारे स्कोर पे अवेलेबल नहीं है। तो बेसिकली हम देखेंगे हमको कर्नाटका, महाराष्ट्र और तमिलनाडु और पौंडीचेरी के डीम्ड कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। अब ओपन स्टेट की तरफ मूव कर लेते हैं। तेलंगाना में इस नंबर पे सीट नहीं आएगी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में अगर हमारा स्कोर 300 से साढ़े तीन सौ के बीच में, तो कौन-कौन से स्टेट में सीट आ जाएगी? क्या हाँ, हमारी सीट कर्नाटका में आ सकती है? कर्नाटका में जो जनरल जो नॉर्मल फीसेस आई बनाई गई हैं ओपन कैटेगरी के लिए, 10 लाख वाली जो फीस है नाइन लाख नाइन्टी थाउजेंड वाली, उस फीस के ऊपर तो इस स्कोर के अंदर सीट नहीं आएगी। लेकिन कर्नाटका में क्यू कोटा के थ्रू अगर हम एडमिशन ले सकते हैं, उसमें फीसेस तो बहुत ज़्यादा है, 35 लाख 40 लाख रुपए एनुअल ट्यूशन फीसेस है, इसलिए उस सीट के ऊपर हमको एडमिशन मिल जाएगा। वेस्ट बंगाल साइड में मॉपअप राउंड में अगर हम जाते हैं तो हमको एडमिशन मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। बिहार साइड में मुझे एडमिशन मिल जाएगा 14-15 लाख रुपए की फीसेस पे उधर मिल जाएगा। 300 से साढ़े तीन सौ फीसेस में सबसे लो कॉस्ट अगर हम देख रहे हैं तो उत्तर प्रदेश में आपको लो कॉस्ट पे 300 से साढ़े तीन सौ नंबर पे सीटें मिल जाएंगी और फीसेज आपकी यही आएंगी 11 लाख से लेके ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड के बीच में एनुअल ट्यूशन फीसेज आएंगी। उसके बाद जो है हॉस्टल में सिक्योरिटी अमाउंट एडिशनल मिला के लगभग सत्तर बहत्तर तक आपका टोटल पैकेज बनेगा। राजस्थान में भी सीटें मिल जाएंगी, 20 लाख का बजट आएगा। हिमाचल प्रदेश में भी सीटें मिल जाएंगी, 90 लाख का पैकेज आएगा। हरियाणा में भी सीटें मिल सकती है 80 से 82 लाख के पैकेजेस के ऊपर। ये सारे ऑप्शंस हमारे सामने रहेंगे। अब जिन बच्चों का स्कोर 250 से लेकर 300 के बीच में है, अगर आप डीम्ड कॉलेज में जाते हो तो 250 से 300 के बीच में महाराष्ट्र के डीम जैसे कि डी वाई पाटिल दोनों मिल सकते हैं आपको, मुंबई और पूना कैंपस। प्लस जो हमारा कोल्हापुर वाला कैंपस है उसका कट ऑफ थोड़ा ऊपर जाता है। रीज़न क्या है? बिकॉज कोल्हापुर वाले कैंपस की जो फ़ीस है वो कम है, 20 लाख रुपए की फ़ीस है, साढ़े चार साल की फ़ीस चार्ज करता है, 90 लाख रुपीज़ की फ़ीस बनती है, हॉस्टल में भी लगा के 1 करोड़ का पैकेज आ जाता है। वही जो दूसरे डी वाई पाटिल के दो और कैंपस है, पूना और मुंबई, वहाँ पे कॉस्ट ऑफ education हमारा 1.4 से 1.5 का आता है, यानी 40 लाख का डिफरेंस आता है। इसलिए डी वाई पाटिल कोल्हापुर का जो कट ऑफ है वो बाकी के दोनों कैंपस के ऊपर हमारा हमेशा बना रहता है। तो लगभग 290 नंबर से 300 नंबर तक कोल्हापुर का कैंपस मिल जाएगा। और अगर मुंबई, मुंबई या पूना डी वाई पाटिल में पढ़ना है तो हमारा एडमिशन 200 नंबर पे भी, 250 नंबर पे भी आसानी से हो जाएगा। इसके अलावा जो दत्ता मेघे का जो नया कैंपस आया था नागपुर वाला 2 साल पहले, उसमें भी हमारा एडमिशन 250 नंबर तक आसानी से आ जाएगा, 225 नंबर तक भी उसमें आने की चांसेस बनेंगी। बाकी के कॉलेजेस में महाराष्ट्र के सीट मिलना मुश्किल है इस नंबर पे। अगर आप राजा राजेश्वरी की तरफ मूव करते हैं तो 250 में वहाँ पर सीटें आने की चांसेस बनेगी। उसके बाद पौंडीचेरी के डीम और तमिलनाडु के जो डीम कॉलेज हैं, ए सी एस, अदुपदाय, सत्यसाई, मीनाक्षी, लक्ष्मी नारायण मेडिकल कॉलेज, इन सब डीम कॉलेज के अंदर सीट मिल जाएंगी। वहाँ पे जो ट्यूशन फीस आती है लगभग 22 से 23 लाख रुपए एनुअल ट्यूशन फीस आती है, 5 साल की फीसेस को चार्ज किया जाता है, यानी cost of education will be something around one point five fifteen to one point twenty वहाँ पे बनेगा। एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि साउथ के डीम में फीसेस में कंसेशन भी मिल जाता है सेकेंड राउंड के बाद अगर सीटें फुल नहीं होती हैं तो। अगर आप थोड़ा सा फीस में डिस्काउंट चाहते हैं तो थोड़ा सा वेट करके भी देख सकते हैं, एक ऑप्शन ये है। अब ओपन स्टेट्स में कहाँ कहाँ पे इस स्कोर पे एडमिशन मिलेगा? If I having a score of like 250 to 300 के बीच का मेरा मार्क्स है तो राजस्थान में आपको सीटें मिल जाएंगी इस स्कोर पे। ऑल इंडिया कोटा की जो काउंसलिंग होती है सेकेंड राउंड से राजस्थान स्टेट वाली काउंसलिंग, लेकिन वहाँ पे जो फीसेज आएंगी वही लगभग 20-22 लाख रुपए की फीसेज राजस्थान के अंदर आएंगी। कम फीसेस में बिहार को टारगेट करिए, 14-15 लाख रुपए में वहाँ पे मिल सकता है, और वेस्ट बंगाल को टारगेट करिए वहाँ पे मिल सकता है। उत्तर प्रदेश में भी यहाँ पे इस मेडिकल कॉलेज के अंदर सीटें मिल सकती हैं। जनरल वाले जो कॉलेज जिनकी 12 लाख की फीसेस है उसमें भी मिल सकता है, और जो माइनॉरिटी के कॉलेज है जिनकी फीस 16.5 लाख रुपए उनमें भी यहाँ पे सीटें मिल सकती हैं। हरियाणा में भी सेकेंड राउंड में कुछ कॉलेज के अंदर सीटें मिल सकती हैं, जैसे कि NC medical college, world medical college, Alfalah medical college, इन सब मेडिकल कॉलेज में भी 250 से 300 के बीच में सीटें मिल सकती है। The budget over there including everything will be something around 82 lakh rupees का एक ऑप्शन ये है। तो ये सारी जो जानकारी है इसलिए है कि जब आप काउंसलिंग करने जाओ तो आप अपने स्कोर के अकॉर्डिंग अपना स्टेट ऑप्ट कर सको जहाँ पे आपको सीट मिल सकती है। फॉर एग्जांपल सपोज करिए किसी बच्चे का स्कोर 270 का आ रहा है, if somebody is having a score of 270 and he is participating in the counselling of Karnataka to get the seat over there, so वो क्या कर रहा है, गलत उसने काउंसलिंग टारगेट करी है। वहाँ पे वो काउंसलिंग करेगा, चॉइस फिलिंग करेगा, टाइम अपना दे रहा है, लेकिन अलॉटमेंट आने की चांसेस नहीं आएंगी। तो हमको क्या करना है, सही जगह पे रजिस्ट्रेशन कराना है जिससे कि अलॉटमेंट हमारा निकल के आ जाए।
हमारा टाइम वेस्ट ना हो। If somebody is targeting Kerala with the score of 250 और 300, वो इंस्पायर्ड है वहाँ की फीसेस से, फैसिनेट है कि भाई वहाँ की फीसेस कम है, चलो मुझे वहाँ पे सीट मिल जाए, but at the end of day उसने देखा कि दो महीने काउंसलिंग करी, उसको सीट वहाँ पे नहीं मिली। So in that condition you must be knowing that what are the places, what are the state which I should target on my NEET score where I can get a confirm seat. इसलिए ये सारे ऑप्शन सबको निकाल के फिल्टर करके देखने रहते हैं कि कहाँ कहाँ पे सीटें आ सकती हैं। तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, पौंडीचेरी हो गया, इन सब का भी जो कट ऑफ होता है 380 के नीचे नहीं जाता है। 380, 390, 400, 450, 500 पे अलॉटमेंट मिलता है। इसलिए इस स्कोर पे यहाँ पे भी काउंसलिंग करना ज़रूरी नहीं है। वहाँ पे भी आप ट्राई करना चाहते हो तो ट्राई कर सकते हो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए, but based on our experience which we are doing the counselling from last 17 years for the medical students, तो ये सब स्टेट्स को अगर हम टारगेट नहीं करते हैं, ऐसे स्टेट्स को टारगेट करते हैं जहाँ पे सीट मिलने की प्रोबेबिलिटी हाई है, तो ज़्यादा रहेगा। तो स्कोर कम है तो ऑप्शन भी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो हम एक बार दोबारा से रिवाइज़ कर लेते हैं। 250 से 300 वाले बच्चों को राजस्थान को टारगेट करना है, हरियाणा को, यूपी को, वेस्ट बंगाल को और बिहार को टारगेट करना है एज ए ओपन स्टेट, जहाँ पे उनको सीट मिल सकती है। साथ में वो डीम कॉलेज की भी काउंसलिंग करके वहाँ से भी सीट निकाल सकते हैं। और if somebody is having a minority benefit, somebody belongs to the Muslim minority, somebody belongs to the Sikh minority, somebody belongs to the Jain minority, तो इसके भी कॉलेजेस हैं हमारे इंडिया के अंदर। जैन माइनॉरिटी का यूपी के अंदर कॉलेज है, सिख माइनॉरिटी का कॉलेज पंजाब के अंदर है, बिहार का के अंदर है, मुस्लिम माइनॉरिटी का कॉलेज हरियाणा में है, यूपी के अंदर है। यहाँ पे लो स्कोर के अंदर एडमिशन मिल जाता है, 200 नंबर तक भी आ रहा है तब भी आपको एडमिशन मिल जाएगा अगर आप माइनॉरिटी बेनिफिट को क्लेम करते हो। जो रिलीजियस माइनॉरिटी का जो बेनिफिट होता है वो सिर्फ प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के अंदर ही एप्लीकेबल होता है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर रिलीजियस माइनॉरिटी का बेनिफिट नहीं आता है। कुछ ही जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं जैसे सीएमसी का जो ब्रांड हो गया वहाँ पे आता है, बाकी किसी स्टेट काउंसलिंग के अंदर इसका बेनिफिट नहीं आता है। अब जिनका स्कोर 200 से लेकर 250 के बीच में आपके लिए क्या ऑप्शन है, तो 200 से 250 के बीच वाले जो स्कोर वाले बच्चे हैं डीम में आपको सीटें मिल जाएंगी। डीम के अंदर 200 मार्क्स की अगर हम बात करते हैं तो महाराष्ट्र के अंदर डीवाई पाटिल कैंपस आपको मिल जाएगा, मुंबई एंड पूना, वहाँ पे चांसेस हाई हैं। दत्ता मेघे का नागपुर वाला भी 200 मार्क्स तक टच कर सकता है। बाकी के डीम कॉलेज वहाँ के जो महाराष्ट्र के हैं, MGM Aurangabad, MGM Mumbai, Bharati Vidyapeeth Sangli, Bharati Vidyapeeth Poona, Pravara Loni, Symbiosis medical college, इनमें प्रोबेबिलिटी लो रहेगी। दत्ता मेघे हो गया, कृष्णा कराड़ हो गया, इसमें सीट आने की चांसेस कम रहेगी। 200 मार्क्स पे आपका राजा राजेश्वरी में शायद सीटें आ जाए, लेकिन उसकी भी प्रोबेबिलिटी कम रहेगी। तमिलनाडु, पौंडीचेरी वाले कॉलेजेस में भी आपको जो है आसानी से डीम्ड के अंदर सीटें मिल जाएंगी। ओपन स्टेट्स की अगर बात करते हो तो इस स्कोर के ऊपर यूपी के अंदर भी सीट आने की चांसेस कम है। माइनॉरिटी वाले जो कॉलेज हैं यहाँ यूपी के अंदर, career medical college, integral medical college, Era medical college, TMU medical college, FH medical college, इसमें आप ट्राई कर सकते हो। There can be a chances in the FH medical college you can get a seat up to 200 marks and in the minority medical college. Fees उसकी 16.5 लाख रुपए की एक साल की रहती है।
राजस्थान स्टेट काउंसलिंग में आपको सीटें मिल जाएंगी इस स्कोर के ऊपर, फीसेस वहाँ पे 20 से 21 लाख रुपए की रहेंगी। और हो सकता है आपको हरियाणा के अंदर भी सीट मॉप राउंड तक देखने को मिल जाए। तो ये इस हमको स्टेट्स को टारगेट करना है। और कोई बच्चा आप में से एनआरआई कैटेगरी से बिलोंग करता है तो कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज पे भी एनआरआई कैटेगरी में सीटें अलॉट करके देते हैं। फॉर एग्जांपल राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, आप वहाँ पे भी काउंसलिंग करके सरकारी मेडिकल कॉलेज के अंदर भी सीटें ले सकते हो विद एनआरआई कोटा। अगर आप एनआरआई कोटा के अंदर से आते हो, फीसेस थोड़ी सी हाई लगती है, लेकिन आपको ऐसे मेडिकल कॉलेज में मिल जाते हैं जहाँ पे 640 650 नंबर वाले बच्चे जाते हैं, वो आपको 200 नंबर पर सीटें आपको मिल सकती हैं। तो यहाँ पे हमने अप्रोच देखी कि जो भी मेरा नीट का स्कोर आ रहा है 200 से 250 के स्लैब में, 250 से 300 के स्लैब में और 300 से 350 के स्लैब में हमको कौन कौन सी काउंसलिंग को टारगेट करना है, क्या मेडिकल कॉलेज मिल सकते हैं। अगर अभी से आप प्रिपेयर्ड हो जाओगे तो सही जगह पे जब काउंसलिंग करोगे तो कोई आपको फॉल्ट नहीं होगी। सारे अलॉटमेंट इंडिया के अंदर जो भी 92,000 सीट्स हैं एमबीबीएस की, including government and private, all the seats are going to be allotted through the counselling process only. सारी सीटें काउंसलिंग के थ्रू ही अलॉट होनी है। अगर अच्छी इन्फॉर्मेशन रहेगी, अच्छी जानकारी रहेगी तो एक अच्छी काउंसलिंग करके आप आसानी से सीट ले सकते हो। अदरवाइज़ काफ़ी बच्चों को हर साल लैक ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से, मिसगाइडेंस की वजह से, मल्टीपल जगह से बात कर रहे हैं, अलग अलग इंफॉर्मेशन, अलग अलग डेटा है, उसको प्रोसेस प्रोसेस नहीं किया, फिल्टर नहीं किया, उसकी वजह से काफ़ी गलतियाँ होती हैं। सीट मिल जाती है किसी किसी को, लेकिन वो सीट मिस हो जाती है जो अच्छी सीट मिल सकती थी, या किसी किसी की सीट भी मिस हो जाती है और कई लोग को अपना सिक्योरिटी अमाउंट का भी प्रॉफिट देना पड़ता है। लेकिन अगर आपके पास सही इन्फॉर्मेशन है तो आप ये सब चीज़ों से बच सकते हो और एक स्मूथ काउंसलिंग करके, स्मार्ट काउंसलिंग करके आसानी से सीट लेके अपनी सीट ज्वाइनिंग प्रोसेस कर सकते हो। तो बेसिक डिटेल्स के लिए और ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। वहाँ पे लास्ट ईयर की काउंसलिंग के, लास्ट टू लास्ट ईयर की काउंसलिंग का, पिछले दो साल की काउंसलिंग के सारे स्टेट काउंसलिंग के सारे कट ऑफ राउंड वाइज लगे हैं। फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में, थर्ड राउंड में कहाँ पे किस नंबर पे सीट अलॉट हुई, क्या बजट गया, क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, उसको देख के भी एक आप एक अच्छी हेल्दी प्रिपरेशन कर सकते हो, जिससे कि आप काउंसलिंग एक अच्छी तरह से काउंसलिंग करके एक अच्छी सीट ले सके फ्रेंड। और इसके बाद भी if you are facing any problem, आपको लग रहा है कि आपको इशू हो सकता है, तो you can take our help also. आप टीम EduACS को भी कॉल कर सकते हो and in that condition we will help you out to that आप अपने स्कोर के ऊपर किस हिसाब से बेस्ट काउंसलिंग करो जिससे कि आपको बेस्ट सीट मिल जाए फ्रेंड्स। तो thank you so much for watching us. We wish you all the very best for the your counselling activities. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में और अच्छे अच्छे टॉपिक साथ जो आपकी काउंसलिंग को और स्मूथ बनाएंगे। Thank you so much.